हेलो एड़वन इंफोर्मेशन दुनिया के इस वीडियो में आपका स्वागत हूँ आज के इस वीडियो हम बात करना होला आर्क क्यूंजिंग आर्क एक्स्टिंग्शन इंदर सर्कृट ब्रेकर तो इससे पहले मैंने आपको बता चुका थे आर्क लोगों मन में बहुत कंफ्यूज हैं कि आर्क होता क्या है क्या यह आर्क तो इससे पहले वीडियो मैंने बताया था कि जब भी हमारी सर्कृट ब्रेकर के अंदर हमारे फिस्ट कोईल और मॉविंग कॉंटेक्ट डिसकनेक् होता है तो आर्क कैसे तो निучूबी क्यक्ती है तो यहां मेरा मीरा यह फिस्ट कंटेक्ट मॉविंग कॉंटेक्ट है जैसे यह क्या होता है कि यहां कि आब वहां कि एयर को यह आइनायस करना शुरू कर जेता है तो एक पहले स lemons पढ़ लेता है दूरिंअपनिंग और फिस् यह हमारा moving contact, जब भी यह disconnect होते है, fault के car, तो क्या होगा, जो यहां का air होगा, वो ionized होना start हो जागा, highly ionized, through which the interrupting current gets low resistance path, and continues to flow through this path, तो जब भी आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा heavy current, यहां पर होता है, जब भी disconnect होता है, मानले disconnection हो रहा है, arc produce हो रहा है, तब भी इस node से दूसरे node तक current हमारा flow कर रहा है, तो इस case में क्या होता है, जो यहां का area होता है, वहां पर low current होता है, low current के कारण हमारा, low resistance होता है, low resistance के हमारा current हाई हो जाता है, तो due to high current, low resistance, यहां पर यह जो area यहां पर highly ionized condition आ जाती है, जिसके जोते है हमारे यह रहा हो iron में change होना start हो जाते है, which the interruption current gets low resistance path and continue to flow through this path, even the contacts are physically separated during the flowing of current from one contact to other, the path becomes so heated that it glow, तो जब भी बहुता है कि बहुत जादा heavy amount में current flow होता है, disconnect जब होने लगता है, तब भी हां से current का flow चलता रहता है, हमारे low resistance के कारण, तो क्या होगा, यहां पर light produce होने लगेगी, heat produce होने लगेगी, spark produce होने लगेगा, sound भी release होगी, कभी आप station की तरफ जाके देना, जब भी हमारा circuit बेटकर जब भी on होता है, तो जब भी disconnect होता है, तो एक बहुत heavy sound produce होता है, तो इस चीज़ को हमें कम करना पड़ेगा, क्यों कम करना पड़ेगा, इसके जैसे क्या problem आ सकते है, heat up, इसमें पहले होता है, heat ज्यादा produce होना है, क्या होता है, हमारे जो भी line से उसमें disturbance create होना शुरू हो जाए, तो इसे हमें overcome करना पड़ेगा है, मतलब कि quenching या extinction करना पड़ेगा, तो इसका कहने का मतलब यह है कि जो हमें यहाँ पर starting जब disconnect होता है, तो यहाँ पर low, low क्यादा है, जब भी हमारा यह disconnect होता है, यहाँ पर low dialect की strength होता है, जैसे जैसे हमारा distance increase होने लगता है, तो हमारा जो dialect की strength है वह increase होना लगता है, जिसके spark थोड़ा कम होने लगते हैं, तो इसी चीज़ को हमें कम करने के लिए रिक आते हैं, या तो हम इसे compress कर देता हैं, या cooling या वहाँ की हवा को दूसी हवा से चैंज कर लेगा है दो यही सारे चीज़ों को लेके और वह सार्च के सरक्रिवर के build-up construction में हमारे मिलके स्पारीय करने यहां 받 बहुत सा का। इससे चेंज कर दिया है या हमने यहां पर कोई चीज मीडियम रखा ही नहीं तो आशे करते हों कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी और इंस्टिक्शन या आर्क क्यूंजिंग के बारे में आपको ढंक से पतत समझ आ गया होगा तो आने वाली वीडियो में बात करने वा यहें तो subscriberा की आकी सो मुथ होगी घब जगर्क के बाव कि जब समस्टीरा करते हिए Candुचरा करते होगी भीजरक करने खीन हे पक AW को आज़ क्वचरा प्सक्वचर कर 你 हूनाक्त्या हून्या हीं घपाली लेंगा है फ्सक्वरार करते हैं तो आनिया है वस्त्या हैं कि उखड